नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। वीडियो का थंबनेल देखकर आप जान चुके होंगे कि आज की वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट के माध्यम से आरओ और एआरओ का नोटिफिकेशन 2021 का बहुत जल्द जारी होने वाला है। ये फरवरी के महीने में जारी हो जाएगा। आज की वीडियो के माध्यम से हम अब इसकी eligibility, salary, exam pattern, selection process, कितनी पोस्ट इस बार आने वाली हैं। देखिए दोस्तों, आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश में जितने भी भर्ती बोर्ड हैं, चाहे लोक सेवा आयोग हो, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो, पुलिस भर्ती बोर्ड हो, पीएनपी हो या और कोई शिक्षा बोर्ड हो, सबसे फास्ट भर्ती उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद हाई कोर्ट के माध्यम से होती है। इसकी जो भी वैकेंसी निकलती है, चाहे वो आर ओ ए आर ओ की निकलती हो या ग्रुप सी या डी की निकलती हो, सबसे फास्ट ये छः महीने में पूरा प्रोसेस करवा लेता है अपना, यानी ऑनलाइन फॉर्म निकलने से और छः महीने बाद तक ये अपना सारा प्रोसेस कंप्लीट करवा लेता है। और दोस्तों, एक बात और मैं बता दूं, इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो आरओ और एआरओ की वैकेंसी निकलती हैं, वो एक तो लोक सेवा आयोग के माध्यम से सचिवालय में निकलती हैं, एक इलाहाबाद हाई कोर्ट में निकलती हैं और एक यूपीपीसीएल में निकलती हैं। उसके अलावा विधानसभा और विधान परिषद में निकलती हैं। इन सभी में जो सबसे आसान समीक्षा अधिकारी या सहायक समीक्षा अधिकारी बनना है, वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में बनना है। सबसे आसान इसका एग्जाम पैटर्न है। तो चलिए दोस्तों, मैं पिछले विज्ञापन के आधार पर आपको बताता हूँ, आपके सभी डाउट क्लियर करता हूँ। यदि आप वीडियो में इंटरेस्टेड हो तो हम इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। देखिए, ये नोटिफिकेशन तो है आरओ का, समीक्षा अधिकारी की वैकेंसी आई थी 2019 में। टोटल 132 पोस्ट थी ये। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी में केवल इतना अंतर है कि जो ये आरओ है समीक्षा अधिकारी, ये लेवल एट यानी आपका ग्रेड पे इसमें अड़तालीस सौ होगा, और जो सहायक समीक्षा अधिकारी है यानी एआरओ, उसका ग्रेड पे छियालीस सौ होता है। बाकी सभी इसमें एग्जाम पैटर्न सब कुछ इन दोनों का एक सा होता है। देखिए, ये 2019 की आरओ की वैकेंसी का नोटिफिकेशन है। इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ एआरओ का। ये एआरओ का नोटिफिकेशन है। 2018 में एआरओ की वैकेंसी आई थी, 277 वैकेंसी थी। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, इसका ग्रेड पे छियालीस सौ होता है। क्वालिफिकेशन में यदि आप सिंपल ग्रेजुएट हैं तो आप एआरओ का भी फॉर्म भर सकते हैं और आरओ का भी।
ग्रेजुएशन के अलावा इसमें आपको या तो आपने ट्रिपल सी किया हो या ओ लेवल किया हो, कुछ भी आपने किया है तो इसका ऑनलाइन फॉर्म आप भर सकते हैं। ग्रेजुएशन के साथ साथ देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर, या तो ट्रिपल सी हो या ओ लेवल हो, नाइलिट के द्वारा आपने कुछ भी किया है तो आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं ग्रेजुएशन के साथ साथ। एज इसमें 21 से 35 वर्ष मांगी जाती है, यानी अब की जो वैकेंसी आएंगी, अब देखिए बहुत से बच्चे कमेंट कर कर पूछने लगेंगे कि एज कब से ली जाएगी, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें जो एज ली जाती है वो 1 जुलाई से ली जाती है, लेकिन दो 2021 में आएंगी वो 2021 को जो बच्चे 21 वर्ष से कम नहीं होने चाहिए और 35 वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए, 1 जुलाई 2021 को। कैटेगरी वाइज छूट भी रहती है। सिलेक्शन प्रोसेस इसका है, इसमें दो स्टेज होते हैं, एक तो आपका फर्स्ट स्टेज में रिटन है और सेकंड में है आपका टाइपिंग टेस्ट। तो जो ये फर्स्ट स्टेज है इसमें 200 क्वेश्चन आते हैं और देखिए इस बात को ध्यान रखना, ए आर ओ और आर ओ दोनों में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, यानी आप 200 के 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर करके आएंगे उसमें। और इसके बाद आपका 15 मिनट का, यदि आप इसे क्वालिफाई कर लेते हैं स्टेज वन को, तो 15 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट होगा जिसमें जो 50 मार्क्स का होगा। तो आपकी टोटल जो मेरिट बनेगी वो 200 स्टेज वन प्लस 50 स्टेज टू, इनके आधार पर बनेगी। तो इसका बहुत अहम रोल है टाइपिंग का, आर ओ और ए आर ओ दोनों में। अब मैं आपको इसका सिलेबस या एग्जाम पैटर्न तो मैं बता चुका हूँ। सिलेबस देखिए इसमें क्या क्या आएंगे। ढाई घंटे का ये टेस्ट होता है, आर ओ का भी और ए आर ओ का भी। 200 मार्क्स होते हैं इसमें और 200 ही क्वेश्चन आएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप है ये। देखिए जनरल साइंस यानी सामान्य विज्ञान, history of India, Indian national movement, Indian polity, economy and culture, Indian agriculture, commerce and trade, population, ecology and urbanisation, world geography, geography and resources of India, current national and international important. देखिए करंट अफेयर है ये, जनरल इंटेलिजेंसिया इंटेलिजेंस है ये शायद, special knowledge regarding education, cultural culture, agriculture, industry, trade, living and social tradition of Uttar Pradesh. ये देखिए यूपी से रिलेटेड है, यानी कृषि, संस्कृति, शिक्षा, व्यापार, वाणिज्य, ये सब उत्तर प्रदेश का आएगा इसमें। Knowledge of general Hindi and general English, graduation level की देखिए इसमें हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा कंप्यूटर, तो यदि आप इसमें इंग्लिश जिसकी मजबूत है, वैसे तो इसमें सबसे अधिक रोल जीएस का है, उसके अलावा जब आप स्टेज वन क्वालिफाई कर लेंगे तो आपका पंद्रह मिनट का होगा स्टेज टू, जो पचास क्वेश्चन का होगा, तो टोटल आपकी दो सौ पचास में से मेरिट लगेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ए आर ओ का बताया तो आर ओ का भी बिल्कुल सेम है। एग्जाम फीस इसकी सात सौ पचास रुपये होती है जनरल और ओबीसी की। दोनों भाषाओं में आपका पेपर आएगा, लेकिन जो इंग्लिश वाला पार्ट है वो इंग्लिश में ही आएगा सिर्फ। ये इसमें ऑनलाइन फॉर्म के इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं। ये था दोस्तों ए आर ओ का। अब मैं आपको ए आर ओ आर ओ का भी दिखाने देना चाहता हूँ। आर ओ का भी बिल्कुल सेम प्रोसेस है। जो प्रोसेस मैं आपको बता चुका हूँ वही आर ओ का प्रोसेस है, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। वही एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वही आपके पास ट्रिपल सी हो या ओ लेवल हो, कुछ भी हो, तो आप इसका एज भी 21 से 35 वर्ष है, सभी बातें वही हैं इसमें। सिलेबस भी बिल्कुल इसका समान है, उतने में से ही आपकी मेरिट लगेगी ढाई सौ में से। तो 2021 में आपके लिए बहुत ही स्वर्णिम अवसर है ये। इलाहाबाद हाई कोर्ट के माध्यम से समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी दोनों की वैकेंसी निकलेंगी। साथ ही साथ आपको पता होगा कि उत्तर लोक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से भी समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी का बहुत जल्द विज्ञापन जारी होने वाला है। यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो आई बटन में वो वीडियो भी है और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक है। धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल Fast Study Planner को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।